प्रश्नोत्तर के नौवें भाग को प्रारंभ करते हैं। एक साधक ने Maharshi raman से पूछा कि महर्षि, सत्य क्या है? तब महर्षि ने कहा, सत्य अस्तित्व मात्र है, अन्य वस्तुएँ दृश्य मात्र हैं। नानात्व सत्य का स्वभाव नहीं है। हम कागज पर लिखे हुए अक्षर पढ़ते हैं, लेकिन जिस कागज पर वे लिखे हुए हैं उसकी उपेक्षा कर देते हैं। इसी प्रकार हम मन में उदय होने वाले भिन्न प्रकार के दृश्यों में लिप्त हो जाते हैं तथा मन की पृष्ठभूमि को भुला देते हैं। इसमें किसका दोष है? सत्य का तो नहीं है। महर्षि, क्या आत्मा की सीमा होती है? पहले यह जानो कि आत्मा क्या है। जीवात्मा ही आत्मा है ऐसा लगता है। जीवात्मा क्या है? क्या इन दोनों में कुछ अंतर है या एक ही है? किसी भी नवीन दृश्य का लुप्त होना अनिवार्य है। जो वस्तु पैदा होगी वह निश्चित ही नष्ट होगी। जो नित्य है वह न जन्म लेता है न मरता है। अब हम दृश्यों को सत्यता से मिला रहे हैं। दृश्य का अंत उसी के साथ है। वह क्या है जो नवीन दिखाई देता है? यदि तुम इसकी खोज करने में असमर्थ हो तो दृश्यों के आधार के प्रति पूर्णतया समर्पण कर दो। उस अवस्था में सत्यता ही अवशेष रह जाएगी। मृत्यु के बाद क्या होता है महर्षि? स्वयं को वर्तमान जीवन में संलग्न रखो। भविष्य अपनी चिंता स्वयं कर लेगा। भविष्य की चिंता मत करो। सृष्टि के पूर्व की अवस्था तथा सृष्टि की प्रक्रिया का शास्त्रों में इसी हेतु वर्णन है कि तुम वर्तमान को जान लो। चूँकि तुम कहते हो कि तुम्हारा जन्म हुआ है, इसलिए वे इसका अनुमोदन करते हैं तथा यह भी कह देते हैं कि ईश्वर ने तुम्हें पैदा किया है। पर क्या तुम ईश्वर अथवा अन्य वस्तु को सुषुप्ति में देखते हो? यदि ईश्वर सत्य है तो वह तुम्हारी सुषुप्ति में भी क्यों प्रकट नहीं होता? तुम्हारा अस्तित्व सदैव है। अब भी तुम वही हो जो सुषुप्ति में थे। तुम जो सुषुप्ति में थे उससे अब भिन्न नहीं हो।
तब फिर दोनों अवस्थाओं में भावनाओं तथा अनुभवों का अंतर क्यों है? क्या तुमने नींद में अपने जन्म के विषय में अथवा मृत्यु के बाद कहाँ जाऊंगा ये प्रश्न पूछा था? अब जागृत अवस्था में उन सब पर विचार करते हो। जिसका जन्म हुआ है उसे ही अपने जन्म तथा उपचार, उसके कारण तथा अंतिम फल की चिंता करने दो। जन्म क्या है? जन्म अहम भाव का है या देह का है? क्या मैं देह से पृथक है अथवा वही है? यह अहम भाव किस प्रकार उदय हुआ? क्या यह अहम भाव तुम्हारा स्वरूप है अथवा तुम्हारा स्वरूप कुछ और है? महर्षि, ये प्रश्न कौन करेगा? ठीक यही है, इन प्रश्नों का अंत नहीं है। तब क्या हमें चुप रहना चाहिए? मोह पर विजय पाने के बाद संशय कष्ट नहीं दे सकते। आपके निर्देश विचार को समाप्त सा कर रहे हैं महर्षि। यदि आत्मविचार समाप्त हो जाता है तो लोक विचार उसका स्थान ले लेता है। आत्मविचार में संलग्न रहो, तब अनात्मा लुप्त हो जाएगा, आत्मा शेष रह जाएगी। यही आत्मा का आत्मविचार है। एक शब्द आत्मा मन, देह, मनुष्य, व्यक्ति, परमात्मा तथा अन्य सब कुछ का पर्याय है। महर्षि, ये संसार तो भौतिकवादी है, इसका क्या उपाय है? भौतिकवादी अथवा आध्यात्मिक तुम्हारे दृष्टिकोण के अनुसार है। दृष्टिम ज्ञानमयीम कृत्वा पश्येत ब्रह्ममयम जगत। अपने दृष्टिकोण को यथार्थ बनाओ। सृष्टिकर्ता अपनी सृष्टि का पालन करना जानता है। महर्षि, भविष्य को निरापद बनाने का सर्वोत्तम साधन कौन सा है? वर्तमान को संभाल लो, भविष्य अपने आप को स्वयं संभाल लेगा। महर्षि, भविष्य वर्तमान का परिणाम है। इस दृष्टि से मुझे उसे उत्तम बनाने हेतु क्या करना आवश्यक है अथवा क्या मुझे शांत रहना चाहिए? पहले यह देखो कि संशय किसका है, वह कौन है जो कार्य करना चाहता है। प्रश्न पूछने वाले को खोजो। यदि तुम संशयकर्ता को पकड़ लोगे तो संशय नहीं रहेंगे। आत्मा में स्थिर न रहने से संशय तुम्हें क्षुब्ध करते हैं। जगत दिखाई देता है, संशय उदय होते हैं तथा भविष्य की चिंता उत्पन्न होती है। आत्मा में दृढ़ता से टिके रहो, ये सब लुप्त हो जाएंगे।
महर्षि, ये सब कैसे करें? यह प्रश्न अनात्म विषयों के लिए ही उपयुक्त है, आत्मा के लिए नहीं। क्या तुम अपने स्वयं की आत्मा के अस्तित्व में संदेह करते हो? नहीं महर्षि, पर फिर भी मैं यह जानना चाहता हूं कि आत्मा का साक्षात्कार कैसे हो सकता है। क्या इसकी प्राप्ति के लिए कोई मार्ग है? प्रयास करो। जिस प्रकार कुआं खोदने से जल प्राप्त होता है, उसी प्रकार विचार से आत्मा की अनुभूति होती है। हां, परंतु कुछ को पानी आसानी से मिल जाता है महर्षि, जबकि दूसरों को कठिनाई से मिलता है। पर तुम्हें सतह पर नमी का आभास पहले ही होता है। तुम्हें आत्मा का धुंधला सा भान है। लगे रहो, जब प्रयत्न समाप्त होता है तो आत्मा प्रकाशित होती है। महर्षि, मन को अंतर्मुख करने के लिए क्या किया जाए? अभ्यास करो। मन बुद्धि की एक अवस्था है। एकाग्रता से आत्मा का साक्षात्कार करो, मन स्वयं नष्ट हो जाता है। महर्षि, मन को कैसे नष्ट करें? जल को सूखा जल नहीं बनाया जा सकता। आत्मा को खोजो, मन नष्ट हो जाएगा। महर्षि, इन सब क्लेशों से कैसे बचें? क्या क्लेश का कोई आकार है? वृथा के संकल्प ही क्लेश हैं। मन इतनी क्षमता नहीं रखता कि इनको रोक सके। इस प्रकार की मानसिक शक्ति किस प्रकार प्राप्त करें? ईश्वर की आराधना से प्राप्त करो। क्या सर्वव्यापक परमात्मा का ध्यान समझने में कठिन है महर्षि? ईश्वर को अकेला रहने दो, तुम तो अपनी आत्मा में टिके रहो। महर्षि, फिर मंत्रों का जप किस प्रकार करें? जप दो प्रकार का है, स्थूल तथा सूक्ष्म। सूक्ष्म जप उस पर ध्यान है और यह मन को शक्ति देता है। परंतु ध्यान के लिए मन स्थिर नहीं होता महर्षि। इसका कारण है कि शक्ति कमजोर हो गई है। महर्षि, समर्पण असंभव सा लगता है, हम किसी को समर्पित नहीं हो पाते। हां, प्रारंभ में पूर्ण समर्पण असंभव है। आंशिक समर्पण निश्चय ही सबके लिए सुलभ है। समय आने पर उससे पूर्ण समर्पण हो जाएगा। अच्छा, यदि समर्पण असंभव है तो क्या किया जा सकता है? मानसिक शांति नहीं है, उसको प्राप्त करने में तुम असमर्थ हो। यह केवल समर्पण से हो सकता है। महर्षि, क्या आंशिक समर्पण से प्रारब्ध नष्ट हो सकता है? हां, निश्चय ही। प्रारब्ध क्या पिछले कर्मों का फल नहीं है?
यदि ईश्वर को समर्पण कर दोगे तो ईश्वर स्वयं संभाल लेगा। महर्षि, यह ईश्वर का विधान होने से ईश्वर ही इसको अन्यथा कैसे कर देगा? सब केवल उसमें है। महर्षि, फिर ईश्वर का दर्शन कैसे हो? अंदर। यदि मन को अंतर्मुख कर लें तो ईश्वर आंतरिक चैतन्य के रूप में अभिव्यक्त होता है। ऐसा कहा जाता है कि ईश्वर सब में है, उन सब पदार्थों में जो हम देखते हैं। हमें उन सब में ईश्वर का दर्शन करना चाहिए, क्या ऐसा है? ईश्वर सब में है और दृष्टा में है। ईश्वर और कहां दिखाई देगा? उसकी प्राप्ति बाहर नहीं हो सकती। उसकी अनुभूति अपने अंदर ही होनी चाहिए। दृश्य पदार्थों को देखने को मन की आवश्यकता है। दृश्यों में ईश्वर की कल्पना मन की क्रिया है, पर वह यथार्थ नहीं है। संकल्प रहित आंतरिक चैतन्य ही परमात्मा प्रतीत होता है। महर्षि, उदाहरण के लिए सुंदर रंगों को ले लें, उनको देखने से प्रसन्नता होती है। हम उनमें भगवत दर्शन कर सकते हैं। देखो, ये सब तो मानसिक कल्पनाएं हैं। हाँ महर्षि, रंगों के अतिरिक्त भी बहुत कुछ है। रंगों को मैंने केवल एक उदाहरण के रूप में कहा था। सभी इसी प्रकार मानसिक ही हैं। महर्षि, देह भी है और इंद्रियां तथा मन भी। आत्मा पदार्थों का ज्ञान प्राप्त करने में इन सब का उपयोग करती है। दृश्य पदार्थ, भावनाएं तथा संकल्प सब मानसिक कल्पनाएं हैं। अहम भाव अथवा अहंकार के उत्पन्न होने के पश्चात मन का उदय होता है। अहंकार का उदय कहां से होता है? मूल बुद्धि से। तो महर्षि, क्या यह आत्मा है? आत्मा, मन अथवा अहंकार केवल शब्द हैं। इस प्रकार की कोई वास्तविक सत्ता नहीं है। केवल चैतन्य ही सत्य है। तब वह चैतन्य कोई आनंद नहीं दे सकता। उसका स्वरूप ही आनंद है। केवल आनंद ही है। आनंद का अनुभव करने वाला कोई नहीं है। आनंद का अनुभव करने वाला तथा आनंद दोनों उसमें विलीन हो जाते हैं। महर्षि, सामान्य जीवन में सुख दुख दोनों हैं। क्या हमें केवल सुख में ही नहीं रहना चाहिए?
मन को मोड़कर अंतर्मुखी बनाए रखने में सुख है, उसको बाहर जाने देने में दुख है। वास्तव में केवल आनंद है। दुख के अभाव को सुख कहते हैं। हरेक का स्वरूप ही सुखमय है। महर्षि, क्या यह आत्मा है? आत्मा तथा परमात्मा ये दो शब्द केवल मानसिक कल्पनाएं हैं। महर्षि, क्या परमात्मा मन की कल्पना मात्र है? हाँ। क्या तुमको सुषुप्ति में ईश्वर का ध्यान आता है? किंतु सुषुप्ति तो जड़ की अवस्था है, वहां तो जड़ता रहती है। यदि ईश्वर सत्य हो तो उसे सदैव रहना चाहिए। तुम सुषुप्ति तथा जागृति में समान रहते हो। यदि ईश्वर तुम्हारी आत्मा की तरह सत्य हो तो ईश्वर सुषुप्ति में भी उसी प्रकार रहे जिस प्रकार आत्मा रहता है। ईश्वर का यह विचार जागृति में ही आता है। अभी कौन विचार कर रहा है यह जानो। मैं विचार कर रहा हूं महर्षि। यह मैं कौन है? यह कौन कह रहा है? क्या यह देह है? देह बोलती है? देह नहीं बोलती। यदि ऐसा है तो क्या देह सुषुप्ति में बोलती थी? यह मैं कौन है? सुषुप्ति में कहां चला गया था? जागृति में कहां से आ गया? महर्षि, देह के अंदर है मैं। तुम देह के अंदर हो अथवा देह के बाहर? मैं निश्चय ही देह के अंदर हूं। क्या सुषुप्ति में भी तुम्हें ऐसा ही बोध था? हां, मैं सुषुप्ति में भी अपनी देह में ही रहता हूं। क्या सुषुप्ति में तुम देह में हो, इसका तुमको भान था या नहीं? महर्षि, मैंने कहा कि सुषुप्ति में जड़ अवस्था रहती है। वास्तविकता यह है कि तुम न अंदर हो न बाहर। सुषुप्ति में अपना निज अस्तित्व अर्थात केवल आत्मा रहता है।